नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम यूनिट इंट्रोडक्शन करने वाले हैं। बच्चों, Synchronous Machine में जब हमने सिंक्रोनस जनरेटर की बात करी थी तो आप सब जैसा जानते हैं सिंक्रोनस जनरेटर एक ऐसा मशीन है जो कि इनपुट मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। सबसे अच्छी बात यह है, सिंक्रोनस जनरेटर हर उस पावर प्लांट पे यूज होता है जहां पे हम बिजली को बनाते हैं। लेकिन जब हम सिंक्रोनस जनरेटर को डिटेल में स्टडी करते हैं तो एज पर नीड हमें दो टाइप के जनरेटर का चर्चा करना पड़ता है, जिसमें सबसे पहला होता है सिलेंड्रिकल और दूसरा होता है सैलिएंट। बच्चों, यहीं से हमारा यूनिट की शुरुआत होगा और हम जानते हैं सैलिएंट पोल में जो कि दो टाइप के एयर गैप है, यानी नॉन यूनिफॉर्म एयर गैप है, दो तरह के रिएक्टेंस डेवलप होते हैं, इसलिए हमारा इस यूनिट का टॉपिक होगा Two Reaction Theory. तो बच्चों, Two Reaction Theory में हम समझेंगे कि कैसे जब हम सैलिएंट पोल जनरेटर में जनरल एनालिसिस करते हैं, डायरेक्ट एक्सिस, क्वाड्रेचर एक्सिस, तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, फील्ड एक्सिस और क्वाड्रेचर एक्सिस में क्या रिलेशन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या इसका इक्विवेलेंट जो इक्विवेलेंट सर्किट है वो सिलेंड्रिकल जनरेटर या अल्टरनेटर से डिफरेंट है। सबसे अच्छी बात यह है बच्चों, कुछ लेबोरेटरी मेथड्स भी हम यहाँ परफॉर्म करेंगे जिसमें हम समझेंगे कि कैसे क्यू और डी एक्सिस के रिएक्टेंसेस को हम कैलकुलेट करें। Phasor Diagram स्वाभाविक है, दो एक्सिस है, दो रिएक्शंस है, तो डिफरेंट होंगे, तो हम सैलिएंट पोल को ध्यान में रखते हुए लैगिंग, लीडिंग और यूनिटी पावर फैक्टर के लिए हम इसका Phasor Diagram एनालिसिस भी करेंगे। जब हम जनरेटर की पावर एनालिसिस का कैलकुलेशन करेंगे बच्चों, तो उसमें हम सैलिएंट के साथ साथ सिलेंड्रिकल जनरेटर में भी पावर कैसे डेवलप होगा वो भी चर्चा करेंगे। जब सिंक्रोनस जनरेटर काम करेगा तो स्वाभाविक है उसके हर पार्ट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लॉसेस होंगे। तो किस तरह का लॉस होगा, कौन से लॉस डोमिनेट करता है, ट्रांसफार्मर और हमारे जनरेटर के अंदर जो efficiency में डिफरेंसेस आते हैं वो क्या लॉसेस की वजह से ही आते हैं या फिर और भी कोई पैरामीटर है, फ्रिक्शन लॉस का रोल इसमें कितना होगा और ट्रांसफार्मर में क्यों नहीं होता, ये सारी एनालिसिस हम यहाँ पे करेंगे। efficiency एक मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी जनरेटर के सिलेक्शन करने के लिए, तो बच्चों लॉसेस के साथ साथ हम efficiency का कैलकुलेशन भी करेंगे। सिंक्रोनस जनरेटर आप सब जैसे जानते हैं पावर प्लांट में यूज हो रहा है, बिजली बनाने के लिए हम यूज करते हैं और इस जनरेटर की जो कैपेसिटी है, जो साइज है, जो रेटिंग है वो काफी हायर है। उस कंडीशन में बच्चों इसको प्रॉपर कूल करना हमारी जिम्मेदारी है ताकि हम इसको लंबे समय तक ऑपरेट कर सकें, अपने काम को परफॉर्म कर सकें। तो कूलिंग मेथड भी हम यहाँ डिटेल में समझेंगे, कौन कौन सी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज हैं जिसको हम यूज करके अपने सिंक्रोनस जनरेटर को कूल करते हैं।
सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों, एग्जिस्टिंग पावर प्लांट में अगर एडिशनल लोड की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, यानी लोड जब बढ़ता है तो एडिशनल पावर प्लांट में पुराने सेटअप को चेंज करके नया सेटअप लगाना चाहिए या फिर एग्जिस्टिंग पावर प्लांट में एडिशनल जनरेटर्स को लगाना चाहिए। जनरेटर्स कैसे कनेक्ट होंगे, सीरीज में या पैरेलल में, ये भी हम समझेंगे। साथ में हम इसमें डिटेल में समझेंगे कि Parallel Operation के कौन-कौन से कंडीशंस होते हैं, कौन-कौन से रिक्वायरमेंट्स होते हैं। जब आप दो Alternators को पैरेलली कनेक्ट करेंगे बच्चों, तो सबसे इंपॉर्टेंट आता है उनका Synchronization. क्या वो दोनों अल्टरनेट सिंक्रोनाइज है, क्या वो बस बार से सिंक्रोनाइज होकर चल रहे हैं? अगर वैसा होगा तभी आप लंबे समय तक इफेक्टिवली उस जनरेटर को ऑपरेट कर पाएंगे। तो हम सिंक्रोनाइजिंग के ट्रेडिशनल मेथड, जिसमें हम डार्क लैंप मेथड के बारे में समझेंगे और साथ में हम जो एडवांस मेथड है उसके बारे में भी हम डिटेल में यहाँ पे चर्चा करेंगे। जब भी हमारे सिस्टम में फॉल्ट हो, चाहे वो लोड एंड से हो या फिर वो जनरेटर एंड से हो, उस कंडीशन में हमारे अल्टरनेटर के अंदर सडन चेंज होता है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स में, तो transient of operation of alternator में हम इन चीजों को डिटेल में समझेंगे। बच्चों, जब हम अपने मशीन को सिंक्रोनाइज करते हैं तो सिंक्रोनाइजिंग के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, synchronizing current, synchronizing torque, synchronizing power की क्या वैल्यू है, बच्चों ये टॉपिक भी डिटेल में समझेंगे क्योंकि इसी पे बेस्ड न्यूमेरिकल आता है। साथ में गेट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं। गवर्नर की कैरेक्टरिस्टिक्स कैसी होनी चाहिए, Synchronous Machine कैसे इनफाइनाइट बस बार से कनेक्ट होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या सिंक्रोनस जनरेटर भी सिंक्रोनस मोटर की तरह हंटिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करता है। ये थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल बेस्ड यूनिट है जिसमें हम इन सभी चीजों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। That's all about this video. Thank you so much.